नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे BSF ट्रैडसमैन प्रैक्टिस सेट की। दोस्तों इससे पहले हम YouTube चैनल पर कई वीडियो प्रैक्टिस सेट के डाल चुके हैं, यदि अभी तक आपने नहीं देखा है तो उन्हें ज़रूर देख लें। बिल्कुल सेम टू सेम दोस्तों एग्जाम में जिस तरह से पूछे जाते हैं क्वेश्चन उसी तरह से दोस्तों हैं। और दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करेंगे दोस्तों इसमें जो सिलेबस के हिसाब से जो पूछा जाएगा दोस्तों, इसमें जो टोटल क्वेश्चन आपके सौ क्वेश्चन जो हैं पूछे जाने हैं और जो सौ मार्क के होंगे यहाँ पे, मतलब एक क्वेश्चन आपका एक मार्क का यहाँ पर रहने वाला है, ठीक है, बिल्कुल ध्यान रखें। और दोस्तों यहाँ पे जो सिलेबस में आपका जो पूछा जाएगा जीके और जीए के यहाँ पे पच्चीस क्वेश्चन पूछे जाने हैं और मैथ के यहाँ पे पच्चीस क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे। हिंदी इंग्लिश इसमें से आपको एक सब्जेक्ट लेना होगा, इसके दोस्तों यहाँ पे आपको पच्चीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे। रीजनिंग की बात करें तो दोस्तों रीजनिंग के भी यहाँ पे पच्चीस क्वेश्चन आपको पूछे जाने हैं। टोटल क्वेश्चन यहाँ पे दोस्तों आपसे जो है सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और दोस्तों ये एग्ज़ाम की डेट जो है चार दिसंबर है, समय बहुत ही कम रह गया है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देख लेंगे कुछ महत्वपूर्ण, जैसे इसमें जीके और जीए की बात करेंगे दोस्तों, इससे जुड़े बहुत इंपॉर्टेंट दोस्तों पच्चीस क्वेश्चन की बात करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, तो देख लेंगे पूरा वीडियो। तो दोस्तों हम पहला क्वेश्चन देखेंगे। दोस्तों देखने से पहले यदि अभी तक आपने Like नहीं किया है, Subscribe नहीं किया है तो ज़रूर कर लें। तो देखेंगे सबसे पहला प्रश्न कौन सा है। पहला प्रश्न है, यह किसने कहा था कि एडोल्फ हिटलर जर्मनी है और जर्मनी एडोल्फ हिटलर है, जो हिटलर के लिए वचनबद्ध है वह जर्मनी के लिए वचनबद्ध है। ये किसने कहा है दोस्तों? इसका राइट आंसर जो रहेगा आपका, वो राइट आंसर दोस्तों ये वाला रहेगा, आर हेस ने इसे कहा है, ठीक है, एडोल्फ हिटलर और जर्मनी के बारे में। तो इसका राइट आंसर ए रहेगा, आर हेस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन दोस्तों। क्वेश्चन इसी तरह से सेम टू सेम इसी तरह के पूछे जाएंगे। देखेंगे किसने मंत्रिमंडलीय पद्धति को राज्य रूपी जहाज का स्टीयरिंग व्हील कहा है, ठीक है, व्हील कहा है, स्टीयरिंग व्हील कहा है। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा बी वाला, ठीक है। इसका राइट आंसर म्यूर ने कहा है, ठीक है, म्यूर ने इसे कहा है कि मंत्रिमंडल की जो पद्धति वो राज्य रूपी जहाज का एक स्टीयरिंग व्हील है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, किसने प्रधानमंत्री को समकक्षों में प्रथम कहा है? प्रधानमंत्री को जो है विभिन्न समकक्षों में जो है प्रथम कहा है, ये क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर रहेगा वो ए वाला इसका राइट आंसर रहेगा, मोरले ने कहा है, ठीक है, मोरले ने। दोस्तों क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, यदि अभी तक भी Like नहीं किया तो Like ज़रूर कर लें।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर चार, पशुपालन के साथ खेती को क्या कहा जाता है? पशुपालन के साथ खेती को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर बी वाला है, ठीक है, मिश्रित कृषि कहा जाता है, मिश्रित कृषि, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, द्रव चलित क्रिया, द्रव चलित क्रिया किस कारण से होने वाला एक प्रकार का अपरदन है? अपरदन है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर प्रभावी जल रहेगा, ठीक है, मतलब यहाँ पे प्रभावी जल इसका राइट आंसर ए रहेगा। दोस्तों ये फिजिक्स से क्वेश्चन पूछा गया है यहाँ पे, विज्ञान से। और नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा नवीनतम भूवैज्ञानिक युग है? नवीनतम भूवैज्ञानिक युग यहाँ पे पूछा जा रहा है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर सी वाला इसका राइट आंसर है क्रिस्टेसियस। क्रिस्टेसियस एक जो है नवीनतम भूवैज्ञानिक युग है इस विकल्पों में। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेंगे, क्वेश्चन नंबर सेवन, किस रूप के पौधे से कोको और चॉकलेट प्राप्त किया जाता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा बी वाला, इसका राइट आंसर है झाड़ी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन एट में सबसे बड़ा एक कोशिकीय जीव है, यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। दोस्तों इस क्वेश्चन को आप जो है कमेंट करके हमें बताएंगे, फिर दोस्तों इसको हम अंत में बताएंगे इसका राइट आंसर क्या रहेगा, ठीक है। आगे दोस्तों हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नाइन क्वेश्चन, क्रिस्कोग्राफ का आविष्कार किसने किया था? क्रिस्कोग्राफ का आविष्कार किसने किया था? तो दोस्तों इसका राइट आंसर सी वाला है, ठीक है, जगदीश चंद्र बोस ने जो किया था वो किया था क्रिस्कोग्राफ का यहाँ पे आविष्कार। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, ये दोस्तों बायो से पूछा गया है, महारंध्र जो एक द्वारक है, महारंध्र एक द्वारक है, कहाँ होता है? ठीक है, शरीर के किस हिस्से में होता है? दोस्तों इसका राइट आंसर डी वाला है, कपाल में होता है, ठीक है, कपाल में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी के युद्ध में सिराजुद्दौला के साथ किसने विश्वासघात किया था? सत्रह सौ सत्तावन में दोस्तों ये हिस्ट्री से क्वेश्चन पूछा गया है। तो इसमें विश्वासघात की बात करें तो दोस्तों इसका राइट आंसर सी वाला है, मीर जाफर ने विश्वासघात यहाँ पे सिराजुद्दौला के साथ सत्रह सौ सत्तावन के प्लासी के युद्ध में किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, केल्प क्या है? यहाँ पे केल्प पूछा जा रहा है, केल्प क्या है? तो दोस्तों एक ये है सी वाला इसका राइट आंसर है, समुद्री शैवाल जिसमें आयोडीन प्रचुर मात्रा में होती है। समुद्री शैवाल जिसमें आयोडीन जो है प्रचुर मात्रा में होती है उसे हम केल्प कहते हैं या केल्प कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है, निम्नलिखित में विषम पद बताएं, ठीक है, विषम पद क्या है? तो दोस्तों इसका देखेंगे, अतितास्म, रूबी और पन्ना और नीलम। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर ए वाला है, ठीक है, अतितास्म, ठीक है, इसका राइट आंसर अतितास्म। ये दोस्तों जो रूबी, पन्ना, नीलम, ये एक रत्न है, ठीक है, रत्न, ये तीनों रत्न है और ये इससे दोस्तों भिन्न है, अलग है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, सूर्य का प्रकाश हमारे पास लगभग कितने समय में पहुंचता है? या ये भी दोस्तों क्वेश्चन पूछा जाता है कि सूर्य का प्रकाश पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लगता है। तो दोस्तों का राइट आंसर ए वाला इसका राइट आंसर है आठ मिनट लगते हैं, ठीक है, आप जानते होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, रडार का प्रयोग किस लिए किया जाता है? रडार का प्रयोग किस लिए किया जाता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर सी वाला इसका भी है, दूरस्थ वस्तुओं की पहचान करना और उनका पता लगाना, ठीक है। दूर की वस्तुएं जैसे ऊंचाई के संबंध में दोस्तों कई चीज़ें इसमें देखने में भी काम आता है रडार। प्रकाशीय फाइबर मतलब ऑप्टिकल फाइबर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर डी वाला है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन पर कार्य करता है प्रकाशिकीय फाइबर। ये दोस्तों भौतिकी से क्वेश्चन पूछा गया है विज्ञान के रूप में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, प्रस्तुतिकरण तैयार करने के लिए माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस, ये दोस्तों कंप्यूटर से है, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का कौन सा अनुप्रयोग उपयुक्त है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर सी वाला है, राइट आंसर माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट, ठीक है, पावर पॉइंट। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेंगे, ये भी दोस्तों कंप्यूटर से पूछा गया है, इंटरनेट प्रौद्योगिकी के आरंभ में इंटरनेट पेज तैयार करने के लिए कौन सी भाषा प्रयोग की जाती थी? तो दोस्तों इसका राइट आंसर बी वाला है, H T M L, hyper text mark level, ठीक है। इसका जो है इस तरह से इसका पेज तैयार करने में सही जो था वो बी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, प्राणी विज्ञान की शाखा का नाम जिसमें पशु व्यवहार का वैज्ञानिक अध्ययन किया जाता है, ठीक है, पशु व्यवहार का वैज्ञानिक अध्ययन किया जाता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है जीव परिस्थितिकी, ठीक है। जीव परिस्थितिकी में जो है प्राणी विज्ञान की शाखा में जो होता है पशु का जो व्यवहार है उनका, उसी हिसाब से उसमें जो है अध्ययन किया जाता है। दोस्तों पशु व्यवहार मतलब पशु से संबंधित एक नई शाखा है, समझ लो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, बर्रपिंड किस में पाया जाता है? बर्रपिंड दोस्तों यहाँ पे किसमें पाया जाता है? तो दोस्तों ये बर्रपिंड जो है सी राइट आंसर इसका है मादा कायिक कोशिका। ये दोस्तों बायो से क्वेश्चन पूछा गया है बर्रपिंड, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 21 बहुत इंपॉर्टेंट है, तारों का रंग किस पर निर्भर करता है? तारों का रंग किससे निर्भर, किस पर निर्भर करता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर ए है, तापमान पर निर्भर करता है, तापमान, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेंगे, ब्रायोस्टेटिन्स और डोलोस्टेटिन्स जैसे अप्रूव्ड ट्यूमर रोधी एजेंटों का पता लगाने में कौन सा स्रोत विशेष रूप से फलदायक रहा, फलदायक रहा है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ए वाला, ठीक है, समुद्री स्रोत, ठीक है। समुद्री स्रोत में जैसे कई तरह के जो है मछली, स्पंज वगैरह पाए जाते हैं, ठीक, उससे जो है यहाँ पे ट्यूमर रोधी एजेंटों का जो है इसमें पता लगाने में जो है इसमें लाभदायक मिला है, तो वो समुद्री स्रोत से, तो इसका राइट आंसर ए रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ओजोन छिद्र के लिए कौन सा प्रदूषक जिम्मेदार है? कौन सा प्रदूषक जिम्मेदार है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर डी वाला है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन। ठीक है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो है प्रदूषण के लिए जिम्मेदार है। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, अजैव निम्नीकरण अपशिष्ट से छुटकारा पाने का सर्वोत्तम हाल क्या है या उपाय क्या है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर डी वाला है, पुनः चक्रण। ठीक है, जो अपशिष्ट होते हैं अजीव, मतलब जैसे कूड़ा कचरा, इसको जो है पुनः चक्रण किया जाए तो इससे जो है कई प्रकार के लाभ मिलते हैं। वर्मी कंपोस्टिंग किससे की जाती है? वर्मी कंपोस्टिंग किससे की जाती है दोस्तों? ये क्रम से की जाती है। इसका राइट आंसर सी है, राइट आंसर सी है दोस्तों। ये लास्ट क्वेश्चन था आपका। और दोस्तों जिस तरह से 25 क्वेश्चन पूछे जाते हैं उस हिसाब से हमने बता दिया है, लेकिन दोस्तों इससे पहले कमेंट करके आपको एक क्वेश्चन बताना था, आपने उत्तर दिया है या नहीं, इसका हम उत्तर बता देते हैं। ये वाला है, ठीक है, 8 नंबर क्वेश्चन है, सबसे बड़ा एक कोशिकीय जीव है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर डी है, अमीबा। अमीबा एक है सबसे बड़ा जो है एक कोशिकीय जीव है।